हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कब मरेंगे। आपको लगेगा कि क्या नॉनसेंस कर रहा हूँ मैं, लेकिन ऐसा बात नहीं है दोस्तों। हर इंसान को एक ना एक दिन मरना ही है और मरने का जो नेचुरली प्रोसेस होता है उस प्रोसेस को होने में कितना समय लगेगा आप अपने जो डेट ऑफ बर्थ है उसके हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके लिए एक वेबसाइट बना है, उस वेबसाइट में आप जाके अपना एज को एंटर करके आप पता लगा सकते हैं कि आप इस पृथ्वी में और कितना दिन रहने वाले हैं, जिससे कि आपको मोटिवेशन मिलेगा कि आपको इतने समय में कुछ ना कुछ तो करना ही है। तो चलिए देखते हैं इस वेबसाइट को। सबसे पहले आपको गूगल क्रोम में जाना है। आप जो वेबसाइट इस्तेमाल करते हैं आप इसमें आइए। आने के बाद आपको सर्च करना है, यहाँ पे लिखिए death date dot info forward slash S, फिर फॉरवर्ड स्लैश डेथ, फिर डेथ के बाद फिर से एक बार फॉरवर्ड स्लैश दे दीजिए और इंटर कर दीजिए। एक सेकेंड, इंटरनेट ऑन नहीं है मेरा, इंटरनेट ऑन कर लेते हैं, my bad. हाँ, तो आप देख सकते हैं ये एक सेकेंड, एक सेकेंड। हाँ, तो आप देख सकते हैं कि वेबसाइट खुल चुका है। वेबसाइट खुलने के बाद आपको सबसे पहले अपना नाम डालना है। यहाँ पे मैं डालता हूँ यहाँ पे Sky Light, यही नाम है मेरा। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ में डालना है, जो मैं अपना असली का डेट ऑफ बर्थ डालूंगा। नाम में आप कुछ भी डाल सकते हैं, उसमें कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और ये मेरे जनवरी है और ईयर है मेरा 2000, तो 2000 खोज के हम डाल देते हैं। उसके बाद आपको अपना जेंडर डालना है, मेल या फीमेल, तो मैं डालता हूँ यहाँ पे मेल। और यहाँ पे मैं डालता हूँ हाइट, जो कि है मेरा पाँच फीट पाँच इंच, पाँच फीट पाँच इंच डालना मुझे साठ के जी। यहाँ पे मैं डालता हूँ साठ किलो। और मैं स्टिमुलेंट्स पूछ रहा है कि आप कौन सा यहाँ पे चीज़ कंजम, कौन सा अल्कोहल आप कंज्यूम करते हैं, कौन सा बैड हैबिट्स आपका, सिगरेट पीते हो तो सिगरेट में क्लिक कीजिए। मैं तीनों में क्लिक कर लेता हूँ। सॉरी दोस्तों, मैं इन तीनों में से किसी का भी इस्तेमाल नहीं करता हूँ तो मैं इसे क्लिक नहीं कर रहा हूँ, मजाक कर रहा था। तो कैलकुलेट करके देखते हैं कि क्या होता है अब मेरे साथ, मैं कितने दिन ज़िंदा रहूँगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो मेरा मरने का कारण है तो वो है न्यूट्रल। मैं न्यूट्रल मतलब बिना किसी ए, कोई भी अल्कोहल का या फिर कोई भी धूम्र पदार्थ या फिर अल्कोहल का कंजम्पशन नहीं करता, इसीलिए मेरे यहाँ पे न्यूट्रल बता रहा है। यदि आप कुछ करते होंगे तो आप कैंसर उंसर या फिर किसी और डिजीज़ से मर सकते हैं। तो यहाँ पे बता रहा है कि जो है कि मैं मरूंगा 25 अगस्त दो हज़ार छाछठ को।
मतलब 66 को। उसके बाद टाइम लेफ्ट है मेरे पास 46 ईयर दो मंथ और 18 दिन। और सेकंड में यदि आप देखना चाहें तो आप देख सकते हैं कि मैं इतना सेकंड ज़िंदा रहने वाला हूँ। नीचे आपको प्रॉपर बार दिया हुआ है, मैं इस बार पे आप देख सकते हैं कि आप कितने, अब मैं थर्टी परसेंट ज़िंदगी मैंने जी लिया है और मुझे सेवेंटी परसेंट ज़िंदगी जीना है, उसके बाद मेरा काम तमाम हो जाएगा। और राम राम सत्य है। मतलब दोस्तों यदि आपको भी कैलकुलेट करना है कि आप कब तक ज़िंदा रहने वाले हैं तो इस वेबसाइट पर आके अपना फॉर्म को भरिए, सबमिट कीजिए और पता लगाइए कि आप कब तक ज़िंदा रहने वाले हैं। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, बहुत सारे वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।